नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज का class जो मैं करा रहा हूँ, ये class शायद ही किसी चैनल पे आपको मिलेगा, नहीं तो मेरा जहाँ तक मानना है कि कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि र का जो रूप है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्ट है जो आज मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और मेरा वादा है कि अगर लास्ट तक आप देखते हैं तो आप लास्ट में संतुष्ट जरूर होइएगा कि हाँ समय दिए हैं इस class में तो कुछ चीज़ मिला। ठीक है, यहाँ पे दो पॉइंट है, इस पॉइंट को खूब ध्यान से पहले समझना है आपको। ठीक है, पहला पॉइंट क्या है कि र का जो सामान्य प्रयोग होता है, जैसे हम लोग जो सामान्य प्रयोग करते हैं र का, वो कहीं भी हो सकता है, बीच में हो, बाद में हो। जैसे, जैसे लिखना है रथ, ठीक है, तो रथ देखिए पहले है, ठीक है, लिखना है गरम, ग र म, गरम, तो देखिए बीच में है, देखिए ऐसे गर्म लिखा जाता है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ दोस्तों, तो बीच में है। ठीक है, सारन, अगर लिखना है आपको सारन, तो सा, देखिए सा र न, सारन, ठीक है, और लिखना है जहर, ज ह र, तो जहर देखिए लास्ट में है, तो यही चीज़ बता रहे थे कि बीच में हो सकता है, अंत में हो सकता है, शुरू में हो सकता है, ये सामान्य रूप पे है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरा जो पॉइंट है ये बहुत समझने वाला पॉइंट है, क्या है कि र में सभी मात्राएं लग सकती है, सब मात्रा लग जाएगा, जैसे र रा री री रू रू जो भी हम लोग पढ़ते हैं यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें सभी मात्रा लग जाएगा बाकायदे। इसमें री का मात्रा और हलंत नहीं लगता है, ये हमेशा आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। र में री का मात्रा नहीं लगता है, क्या नहीं लगता है, री के मात्रा नहीं लगता है, और हलंत नहीं लगता। हलंत क्या होता है, अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आया होगा, हलंत क्या होता है, क्योंकि री का तो मैं पढ़ा चुका हूँ। हलंत क्या होता है, तो हलंत जब जिस अक्षर में लग जाता है वो अक्षर आधा हो जाता है, यानी उसमें से, अ, ये अ के मात्रा हट जाता है। तो सबसे पहले इन शब्दों को हम लोग समझेंगे बारी बारी से, ठीक। तो यहाँ पे एक और चीज़ समझिए कि देखिए ये जो र है, जब इसमें छोटा ऊ की मात्रा लगेगा, छोटा ऊ का, तो ये ऐसे होता है, ठीक है, ऐसे यहाँ पे कुछ कोई गोला वगैरह कुछ नहीं, ऐसे डायरेक्ट होता है, ठीक है। ये रू है, तो बहुत जगह आप इसमें कंफ्यूज होते होंगे। और जब र में बड़ा ऊ लगेगा, बड़ा ऊ की मात्रा, बड़ी ऊ की मात्रा, तो ये र में ऐसे करके लगता है, ध्यान रखना इसको। तो ये बड़ी ऊ है और ये छोटी ऊ है। तो आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए कि जो रुपया पर लिखा रहता है वो कौन सा र है, ठीक है दोस्तों।
तो यहाँ पे देखिए लिखा है रुचि, ये रूप, देखिए र में बड़ी ऊ की मात्रा है रूप। अमरूद, देखिए यहाँ पे र में बड़ी ऊ की मात्रा है रू, क्योंकि बड़ी ऊ का उच्चारण भी अलग होता है, ठीक है ना, तो इसको ध्यान रखना है आपको। रुद्र, यहाँ पे छोटा ऊ की मात्रा लगा है, यहाँ देख सकते हैं जोड़ के भी बताया हुआ है। अब नीचे कुछ शब्द है, इसको हम लोग बारी बारी से पढ़कर देखेंगे, समझेंगे। ध्यान से इसको पढ़ना है, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, इसको लास्ट तक देखना है। रुचि, रुचि, अब ये, ये बताइए कौन सी मात्रा इसमें लगा है, बड़ी ऊ की मात्रा, र में बड़ी ऊ की मात्रा लगा है रुचि, ये छोटी ऊ की मात्रा लगा है। रुद्र, रुद्र, रु क, रुक, ये छोटी ऊ की मात्रा लगा है। यहाँ पे देखिए बड़ी ऊ की मात्रा लगा, रूखा, रूखा। हमको विश्वास है कि आप इस चीज़ को समझ गए होंगे, ठीक ना, क्योंकि ये चीज़ कोई नहीं बताता है जल्दी। रुई, रुई, रूट, रूट, रू स, रूस, रूप, रूप, रूढ़, रूढ़, गुरु, गुरु। देखिए जिसमें बड़ी ऊ की मात्रा लगता है उसमें जोर लगाकर पढ़ते हैं, और जिसमें छोटी ऊ की मात्रा सिंपल पढ़ते हैं। गुरु, वही लिखा रहता है गुरु, गुरु, तो, तो वो अलग हो गया, वो गलत हो जाएगा, जो लिखा है वही पढ़ना है। डमरू, डमरू, रुपया यहाँ पे मिल गया दोस्तों। देखिए छोटी ऊ के ही मात्रा होता है रुपया में, ठीक है, ऐसा ही लिखा रहता है रुपया। रुझान, रुझान, रूठना, रूठना, रुंधना, रुंधना, ठीक है। और भी यहाँ पे कुछ शब्द हैं, इसको हम लोग, और भी यहाँ पे कुछ शब्द है, इसको हम लोग देखते हैं। अमरुद, अमरूद, पुरुष, पुरुष, रूपक, रूपक। तो दोस्तों आज का क्लास कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, और लाइक भी कर दीजिएगा इस क्लास को। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए आज के क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।